नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel NR study पर आपका स्वागत है। अगर आप हमें लाइव YouTube पर देख रहे हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और अगर आप हमें Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे Facebook पेज नवरत्न माली पर आप फॉलो कर सकते हैं और साथ ही पेज को लाइक कर सकते हैं। और साथ ही अगर आप सारे वीडियो देखना चाहते हैं एमसीक्यू के तो Facebook पेज पर आपको YouTube लिंक मिल जाएगा और वहां जाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों जल्दी से जुड़ जाइए। आज हम बात करने वाले हैं टॉप जो हमारे 1500 क्वेश्चन है राजस्थान इतिहास के, तो उसकी आज 12वीं क्लास है। तो ये 1500 क्वेश्चन ओनली इतिहास के चल रहे हैं, इसके बाद हम ज्योग्राफी के लेंगे, भूगोल के लेंगे। तो चलते हैं दोस्तों। पहले तो हम हर बार की तरह हर क्लास में 5 टॉपर्स के नाम लेते हैं, तो इस बार भी हम नाम लेने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों, जो पिछली क्लास के अंदर 5 टॉपर रहे थे, जिनमें से एक नंबर पर रहे आपके कारूलाल मीणा। कारूलाल मीणा, बहुत बहुत बधाई हो, आपने पहला स्थान प्राप्त किया है, आपने सबसे तेज आंसर दिए हैं, बिल्कुल बहुत बहुत बधाई हो। और दूसरे स्थान पर है रीटा वैष्णव। रीटा वैष्णव है दूसरे स्थान पर, बिल्कुल आपको बधाई हो। और तीसरे स्थान पर है आपके सीताराम जाटावास। सीताराम जाटावास है आपके तीसरे स्थान पर। तीसरे स्थान पर कौन है? सीताराम जाटावास। और चौथे स्थान पर है गिरिराज किशोर। चौथे स्थान पर है आपके गिरिराज किशोर। और पांचवें स्थान पर इस बार वापस आ गई हैं दीपिका प्रजापत। वेल डन, इन्होंने आंसर दिए हैं और बहुत ही स्पीड के साथ और सही आंसर दिए हैं। दोस्तों पहले तो मैं बात कर लेता हूं कि कल कुछ अभद्र या हम कह सकते हैं असामाजिक तत्व वाले भी मैसेज आ रहे थे, तो मैं बताना चाहूंगा कि ये जो क्लास होती है इसके क्लास के अंदर नाम किसी का नहीं लिया जाएगा। अगर आप वाकई में कमेंट करते हैं, अगर आप आंसर देते हैं तो आपका नाम टॉप 5 में आएगा, उसी का अगली क्लास में नाम लिया जाएगा। ये मैं जबरदस्ती नहीं कहता हूं कि आप ज्वाइन कीजिए या ना कीजिए। जो कल असामाजिक तत्व थे जिन्होंने कमेंट के अंदर अभद्र भाषा का प्रयोग किया, उनको मैं साफ-साफ कह देता हूं, आपको अगर आप जबरदस्ती नहीं कह रहा हूं कि आप आइए हमारे कमेंट में मॉक टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कीजिए। जिनको ज्वाइन करना है वो अपने कमेंट करें और जिनको नहीं करना है वो आप जा सकते हैं। तो दोस्तों बात करने वाले हैं, तो इसी के साथ शुरुआत करते हैं एक मोटिवेशन के साथ। हर रोज की तरह हम मोटिवेशन के साथ चलते हैं, तो चलते हैं। तैयार हो सभी? यस कह दे, बिल्कुल बिल्कुल। तो ये हमने शुरुआत कर दी है। जिनके अकेले चलने का हौसला होता है, जिनमें अकेले चलने का हौसला होता है उनके पीछे एक दिन काफिला होता है। आपके पीछे भी एक दिन काफिला होगा, बस आप चलते रहे, बस रुकने का नाम नहीं, बस चलते रहे और एक दिन आखिरकार हम अपने लक्ष्य की ओर होंगे और दुनिया हमें देखकर हमारे पीछे हो जाएगी, नहीं किसी बंदे ने सफलता हासिल की है। तो दोस्तों चलते हैं क्वेश्चनों की ओर। जल्दी से अगर आप हमें फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और TELEGRAM ऐप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, TELEGRAM ऐप को भी, ठीक है, क्योंकि TELEGRAM पर भी क्वाइज होती हैं और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलो दोस्तों क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, राजस्थान के, राजस्थान के इतिहास में सबसे अधिक, राजस्थान के इतिहास में सबसे अधिक शासन करने वाला लोक प्रदायी राज्य कौन सा था? तो आपको बताना है कि लोक प्रदायी राज्य कौन सा था जिसने राजस्थान के इतिहास में सबसे अधिक शासन करने वाला लोक प्रदायी राज्य कौन सा था। तो आपके सामने पहला ऑप्शन है यहाँ पर मारवाड़, और ऑप्शन बी है यहाँ पर मेवाड़, और ऑप्शन सी है शाकंभरी, और ऑप्शन डी है ढूंढा। तो जल्दी से अपने कमेंट कीजिएगा। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं या यूट्यूब पर देख रहे हैं, अपने कमेंट करते रहे। जो भी टॉप फाइव के अंदर होंगे उनका नाम अगली क्लास के अंदर लिया जाएगा। बिल्कुल ऐसा नहीं है कि मैं अगर सबके नाम अभी ले लूं तो आप में वो जिज्ञासा नहीं रहेगी कि नहीं। मेन लक्ष्य क्या होता है कि हमें आगे बढ़ने के लिए हम क्या करते हैं कि टॉप फाइव, जो टॉप फाइव आते हैं उनके नाम लेते हैं। जरूर जरूर बिल्कुल बताइएगा क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। बिल्कुल ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है मेवाड़। तो मेवाड़ एक ऐसा राज्य था जिसने सर्वाधिक शासन किया। चलो चलते हैं, बिल्कुल जिसने ऑप्शन बी आंसर दिया है आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट है, बहुत बहुत बधाई हो। ऐसे ही सभी क्वेश्चनों के आंसर देते रहे, अगली क्लास में आपका नाम लिया जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। चावंड शैली की चित्रकला, चावंड शैली की चित्रकला किस शासक के शासनकाल में विकसित हुई? चावंड शैली की चित्रकला किस शासक के शासनकाल में विकसित हुई? देखो ऑप्शन ए यहाँ पर राणा अमर सिंह, हमीर राणा, राणा प्रताप, राणा सांगा। चलो बताइएगा क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। बिल्कुल अपने आंसर देते रहे, बिल्कुल बिल्कुल अपने आंसर देते रहे। क्या होगा करेक्ट आंसर इसका?
दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी राणा प्रताप। जिसने भी ऑप्शन सी आंसर दिया है बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है। तो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। पिछली बार एक कमेंट आया था कि सर बहुत इजी क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आज देखिएगा किस प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं। मैंने कहा था कि शुरुआती टॉपिक है तो शुरुआत के अंदर इजी क्वेश्चन ही आएंगे, और इजी उन्हीं को लगता है जो पढ़ते हैं। मेन चीज तो वो है कि इजी उन्हीं को लगते हैं जो पढ़ते हैं, इसका मतलब आप पढ़ते हो। जल्दी बताओ किस स्थान पर नहरखा की मीनार स्थित है? किस स्थान पर नहरखा की मीनार स्थित है? ऑप्शन है यहाँ पर Kota, option B Jhalawar, option C Tonk और ऑप्शन डी बूंदी। जल्दी बताएं दोस्तों। नहरखा की जो मीनार है वो कोटा के अंदर स्थित है। बिल्कुल जिसने ऑप्शन ए आंसर दिया है बिल्कुल आपका जवाब सही है। तो चलते हैं दोस्तों बिना समय गंवाए अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। राजस्थान के किस स्थान से, राजस्थान के किस स्थान से जौहर व्रत का प्रमाण मिलता है? ऑप्शन ए है यहाँ पर चित्तौड़गढ़, ऑप्शन बी है अजमेर, ऑप्शन सी है रणथंभौर, ऑप्शन डी है आमेर। तो चार ऑप्शन आपके सामने हैं, तो जल्दी से कोई एक आंसर दे दीजिएगा। राजस्थान के किस स्थान से जौहर व्रत का प्रमाण मिलता है? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी रणथंभौर। ये क्वेश्चन वापस रिपीट हुआ है, पिछली बार हमने ये क्वेश्चन ले लिया था। काफी आंसर आपके सही आ रहे हैं। तो, तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। दुर्गादास राठौड़ का संबंध, दुर्गादास राठौड़ का संबंध किस राज्य से है? दुर्गादास राठौड़ का संबंध किस राज्य से है? ऑप्शन ए कोटा राज्य, option B Marwar, option C Mewar, option D Amer. जल्दी से अपना आंसर दीजिएगा। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? बिल्कुल आपका आंसर बिल्कुल सही है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा मारवाड़। तो दुर्गादास राठौड़ का संबंध किस राज्य से है? तो दुर्गादास राठौड़ का संबंध मारवाड़ राज्य से है। जिसने भी ऑप्शन बी आंसर दिया है बिल्कुल आपका जवाब सही है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर।
दुर्गादास राठौड़ ने किस मुगल शासक के खिलाफ विद्रोह किया था? दुर्गादास राठौड़ ने किस मुगल शासक के खिलाफ विद्रोह किया था? Option A Shahjahan, option B Humayun, option C Aurangzeb, option D Akbar. तो आपके स्क्रीन पर चार ऑप्शन आपको नजर आ रहे होंगे, कोई एक इसका करेक्ट आंसर है तो अपने आंसर दीजिएगा। बिल्कुल बिल्कुल आपके आंसर बिल्कुल सही आ रहे हैं, इसी तरह आंसर देते रहे, आंसर देते रहे। टॉप फाइव के नाम अगली क्लास में घोषित होंगे, टॉप फाइव के नाम अगली क्लास में घोषित होंगे। तो बिल्कुल जिसने ऑप्शन, ऑप्शन सी आंसर दिया है औरंगजेब, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। तो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल बताइए आपको, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। मेवाड़ राज्य के बिजोलिया, मेवाड़ राज्य के बिजोलिया ठिकाने का संस्थापक कौन था? मेवाड़ राज्य के बिजोलिया ठिकाने का संस्थापक कौन था? Option A Jamnalal Bajaj, option B Ashok Parmar, option C Rana Jar Singh, option D इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से अपना आंसर दीजिएगा, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी अशोक परमार। क्या आंसर है? बिल्कुल अशोक परमार, जिसने ऑप्शन बी आंसर दिया है, बिल्कुल आपका जवाब सही है। तो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, तो क्वेश्चन क्या है? भील आंदोलन से संबंधित क्षेत्र है। भील आंदोलन से संबंधित क्षेत्र कौन सा है ये आपको बताना है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर क्या है? Sirohi, option B Danta, option C Palanpur, option D उपरोक्त सभी। जल्दी इस क्वेश्चन को थोड़ा समझ के आंसर दीजिएगा, थोड़ा समझ के आंसर दीजिएगा, पहले ही बता देता हूं, कंफ्यूज जरूर होंगे इनमें। बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। देखो ये तीनों ही क्षेत्र है ना, सिरोही, दांता और पालनपुर, ये तीनों ही भील आंदोलन से संबंधित है। तो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर।
दोस्तों अपने सुझाव भी देते रहे कि आपको क्वेश्चन के साथ अगर व्याख्या पढ़नी है तो भी मैं आपको अगली क्लास के माध्यम से व्याख्या भी लेकर आ जाऊंगा। अगर आपको केवल मॉक टेस्ट सीरीज के साथ केवल क्वेश्चनों के साथ पढ़ना है तो वो भी हाजिर है। तो चलते हैं दोस्तों, या इसी तरह क्लास चलानी है तो भी आपके सुझाव कमेंट बॉक्स में हाजिर है। चलो बताइएगा, राजस्थान में कछावा राजवंश की छतरियां कहाँ स्थित है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ये एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। जो पढ़ने वाले हैं उनको पता है कि क्वेश्चन कितने इंपॉर्टेंट है। राजस्थान में कछावा राजवंश की छतरियां कहाँ स्थित है? देखो ऑप्शन ए यहाँ पर आ रहा है बूंदी, ऑप्शन बी आ रहा है गेटोर, और ऑप्शन सी आ रहा है मंडोर और ऑप्शन डी आ रहा है झालावाड़। और आपको दोस्तों एक और बात बता दूं, कांस्टेबल की डेट आ चुकी है, 6, 7, 8 नवंबर को कांस्टेबल के एग्जाम होने वाले हैं। जिनको पता नहीं है अपने साथियों को बता दे कि कांस्टेबल की डेट आ चुकी है और राजस्थान के मॉक टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर ले, क्योंकि कांस्टेबल के एग्जाम से पहले हमारे 1500 क्वेश्चन और प्लस भूगोल भी हो जाएगी, सॉरी ज्योग्राफी हो जाएगी आपकी पूरी की पूरी, राजस्थान की पूरी ज्योग्राफी है और पूरी की पूरी आपकी जितनी भी है वो हो जाएगी भूगोल पूरी। तो चलते हैं दोस्तों, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी गेटोर। गेटोर इसका करेक्ट आंसर है बिल्कुल। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों क्वेश्चन है, प्रबंध कोश, प्रबंध कोश निम्न में से किसकी करती है? प्रबंध कोश निम्न में से किसकी करती है? तो यहाँ पर ऑप्शन ए है राणा सांगा, ऑप्शन बी है विजय कुमार, ऑप्शन सी है राजशेखर और ऑप्शन डी है जयानक। जल्दी से अपना आंसर दे, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? प्रबंध कोश, बिल्कुल जिसने ऑप्शन सी आंसर दिया है बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है। राजशेखर इसके लेखक है, इनकी कृति है किसकी? ये प्रबंध कोश। तो चलो बिल्कुल जिसने ऑप्शन सी आंसर दिया है बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो कांस्टेबल की तैयारी करते रहे, जिनके कांस्टेबल के एग्जाम होने वाले हैं वो अपनी तैयारी करते रहे। दोस्तों क्वेश्चन अगला आ चुका है, किस शासक ने ढूंढाड़ राज्य की स्थापना की? किस शासक ने ढूंढाड़ राज्य की स्थापना की थी आपको बताना है। Option A Mansingh, option B Dulla Rao, option C Chandrasen, option D Bharmal. दोस्तों कोई एक इसका करेक्ट आंसर है, जल्दी से बताइएगा।
जल्दी अपना आंसर देते रहे, अपने आंसर देते रहे दोस्तों। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर बता देते हैं। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी दुल्ला राव। तो किस शासक ने की थी ढूंढाड़ राज्य की स्थापना? तो दुल्ला राव ने ढूंढाड़ राज्य की स्थापना की थी। बिल्कुल, जिसने ऑप्शन बी आंसर दिया है आपका जवाब बिल्कुल सही है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। सन 1938 ईस्वी में जोधपुर में, कहा? जोधपुर में मारवाड़ लोक परिषद का गठन किसने किया था? मैं बता देता हूं कि ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सन 1938 में जोधपुर में मारवाड़ लोक परिषद का गठन किसने किया था? तो पहला ऑप्शन है यहाँ पर जमनालाल बजाज, ऑप्शन बी है यहाँ पर Motilal Tejawat, option C Jai Narayan Vyas, option D Vijay Singh Pathik. क्या है पहला ऑप्शन? जमनालाल बजाज, मोतीलाल तेजावत, जय नारायण व्यास, विजय सिंह पथिक। तो चलो जल्दी से अपना कमेंट दीजिएगा, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? जल्दी जल्दी दोस्तों, आपके कमेंट नहीं आ रहे हैं, अपने कमेंट देते रहे, अपने कमेंट देते रहे। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा, जय नारायण व्यास इसका करेक्ट आंसर है, जय नारायण व्यास। तो देखिए दोस्तों, जोधपुर का नाम आते ही यहाँ पर जय नारायण व्यास ही आता है, ठीक है, क्योंकि जहां पर संबंध है जिस जिले से तो वही जिला होगा। बिल्कुल ऑप्शन जिसने स आंसर अर्थात सी दिया है, बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है। तो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। राजस्थान में त्रिपुर सुंदरी का प्राचीन मंदिर स्थित है। राजस्थान में त्रिपुर सुंदरी का प्राचीन मंदिर कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन ए क्या है आपका? Udaipur, option B Banswara, option C Ajmer, option D Dungarpur. तो जल्दी से अपना कमेंट दीजिएगा, अपना प्यारा सा उत्तर दीजिएगा कि आपका कौन सा उत्तर प्यारा है जो त्रिपुर सुंदरी का प्राचीन मंदिर जहां स्थित है, बताइएगा कौन सा होगा।
दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन बी बांसवाड़ा इसका करेक्ट आंसर है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जिसने ऑप्शन बी आंसर दिया बिल्कुल आपका जवाब सही है, काबिले तारीफ है। चलो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, राजस्थान में महिषासुर मर्दिनी, राजस्थान में महिषासुर मर्दिनी की प्राचीनतम की प्राचीनतम मृण्मूर्ति किस स्थान से प्राप्त हुई? राजस्थान में महिषासुर मर्दिनी की प्राचीनतम मृण्मूर्ति किस स्थान से प्राप्त हुई? कोई बात नहीं, ये साहित्य से क्वेश्चन आ गया है तो कर लीजिएगा, मुझे अच्छा लगा इसलिए मैंने आपके सामने प्रस्तुत किया और इंपॉर्टेंट भी है। ऑप्शन ए है यहाँ पर कालीबंगा, ऑप्शन बी है यहाँ पर गागरोन और ऑप्शन सी है रेड और ऑप्शन डी है नैनवा। जल्दी से बताओ अपना आंसर, जल्दी अपना आंसर देते रहे, अपना आंसर देते रहे। इस बार देखते हैं कि टॉप फाइव में कौन आता है। जल्दी अपना आंसर देते रहे। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी द नैनवा। जिसने ऑप्शन डी आंसर दिया है बिल्कुल बिल्कुल आपका जवाब सही है, बहुत बहुत बधाई हो। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन भी आपके स्क्रीन पर आ चुका है। अगला क्वेश्चन भी आपके स्क्रीन पर आ चुका है। दोस्तों क्वेश्चन है, निम्न में से गुजरों ने अपनी राजधानी कहां बनाई थी? निम्न में से गुजरों ने अपनी राजधानी कहां बनाई थी? ऑप्शन ए है यहाँ पर मेवाड़, ऑप्शन बी है झालावाड़, ऑप्शन सी है भीनमाल, ऑप्शन डी है आबू। जल्दी से बताइएगा कौन सा आंसर होगा इसका। दोस्तों निम्न में से गुजरों ने अपनी राजधानी कहां बनाई थी? तो ऑप्शन सी होगा भीनमाल। भीनमाल यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका आंसर। जिसने भी ऑप्शन सी आंसर दिया है बिल्कुल अपना आपका जवाब सही है। जल्दी से अपना आंसर दीजिएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। दोस्तों क्वेश्चन क्या है?
चावड़ा राजपूत, क्या क्वेश्चन है? चावड़ा राजपूत राजवंश का शासन राजस्थान में कहां पर था? चावड़ा राजपूत राजवंश का शासन राजस्थान में कहां पर था? ऑप्शन ए है झालावाड़, ऑप्शन बी है मेवाड़, ऑप्शन सी है जयपुर, ऑप्शन डी है आबू। चार ऑप्शन आपके सामने दिख रहे हैं, जल्दी से अपना आंसर दीजिएगा। क्या होगा करेक्ट आंसर? चावड़ा राजपूत राजवंश का शासन राजस्थान में कहां पर था? जल्दी से अपना आंसर दे, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन द या डी, आबू। ठीक है, माउंट आबू, वही आबू है ना। चलो जिसने ऑप्शन फोर आंसर दिया, बिल्कुल बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है। तो अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। बिल्कुल बिल्कुल अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। राजस्थान के मध्यकाल के किस, राजस्थान के मध्यकाल के किस राजपूत, किस राजपूत शासक वंश को गुर्जरेश्वर कहा जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि राजस्थान के मध्यकाल के किस राजपूत शासक वंश को गुर्जरेश्वर कहा जाता था। ठीक है, तो आपको बताना है कि किस शासक वंश को गुजरेश्वर कहा जाता था। तो ऑप्शन ए है यहाँ पर प्रतिहार, ऑप्शन बी है राठौड़, ऑप्शन सी है चौहान और ऑप्शन डी है परमार। जल्दी से अपना करेक्ट आंसर दीजिएगा, कौन सा इसका आंसर बिल्कुल सही है ये आपको बताना है। बिल्कुल बिल्कुल अपने आंसर देते रहे। बिल्कुल जो करेक्ट आंसर देंगे सबसे ज्यादा और पूरे के पूरे जो क्वेश्चन के आंसर देंगे उन टॉप का नाम अगली क्लास में लिया जाएगा। इसलिए स्पष्ट तौर से देखो स्लाइड के नीचे लिख रखा है, इस क्लास के टॉपर्स का नाम अगली क्लास में बताया जाएगा। तो बताओ क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए प्रतिहार। पिछली क्लास में जो कहने वाले थे कि सर आप इजी क्वेश्चन डाल रहे हैं, तो अब आज कैसे लगे क्वेश्चन? आज बताए आज कैसे लगे क्वेश्चन? पिछली बार तो वो शुरुआती टॉपिक था, तो शुरुआत के अंदर तो देखो भाई इजी क्वेश्चन ही आएंगे बिल्कुल। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है।
राजस्थान के अधिकांश, राजस्थान के अधिकांश राजपूत राजवंश किस मुख्य राजपूत राजवंश के सामंत थे? राजस्थान के अधिकांश राजपूत राजवंश किस मुख्य राजपूत राजवंश के सामंत थे, सामंत थे ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है यहाँ पर परमार, ऑप्शन बी है प्रतिहार और ऑप्शन सी है चौहान और ऑप्शन डी क्या है यहाँ पर चंदेल। चलो एक बार ऑप्शन वापस बोल देता हूँ। ऑप्शन ए है यहाँ पर परमार, ऑप्शन बी है प्रतिहार, ऑप्शन सी है चौहान और ऑप्शन डी है चंदेल। तो जल्दी बताइएगा आंसर। क्या बात है, कमेंट आने बंद कैसे हो गए आपके? कमेंट करते रहे दोस्तों, कमेंट करते रहे। कांस्टेबल के एग्जाम भी आ गए हैं तो सोचिएगा स्टूडेंट पावर जो अभी चल रही है उसकी वजह से सारे एग्जाम होंगे। बेफिक्र होकर आप पढ़ते रहे, बस दार पे लग जाइए कि नहीं हमें तो इस बार सीट अपनी ही है। बेफिक्र होकर आगे बढ़ते रहे, कोई रोकने वाला नहीं है। अगर मेहनत हमारी मजबूत होगी तो लक्ष्य खुद चल के आएगा। बिल्कुल बिल्कुल दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? प्रतिहार। जिसने ऑप्शन बी आंसर दिया बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है, प्रतिहार इस, इसका करेक्ट आंसर है। बिल्कुल, बहुत बहुत बधाई हो। अगले क्वेश्चन का आंसर भी देते रहे तो अगला क्वेश्चन भी, चलो ये आ गया क्वेश्चन तैयार है, देखो देखते हैं कितने आंसर देते हैं। बिल्कुल, राजस्थान में कहां पर, राजस्थान में कहां पर गुहिल शासकों ने लंबे समय तक शासन करने के बाद चौहानों की अधीनता को स्वीकार कर लिया था? बताओ, है ना अच्छा क्वेश्चन। राजस्थान में कहां पर गुहिल शासकों ने लंबे समय तक शासन करने के बाद चौहानों की अधीनता को स्वीकार कर लिया था? ऑप्शन ए है Abu, option B Sanchore, option C Chaksu और ऑप्शन डी है चित्तौड़। जल्दी अपना आंसर दे, जल्दी। क्या बात है, कमेंट कम आ रहे हैं। अरे कमेंट करते रहे, कमेंट करते रहे, बस तीस मिनट की क्लास में थक गए, कमेंट करते रहे। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा चाकसू। ठीक है, जिसने ऑप्शन सी आंसर दिया, बिल्कुल बिल्कुल, जिसका ऑप्शन सी है बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है, आपको बहुत बहुत बधाई हो। तो चलो अगले क्वेश्चन किया, चलो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। और आज का आखिरी सवाल, आज का आखिरी सवाल, आबू के किस परमार शासक को परमारों के मरुमंडल का महाराज कहा जाता है? चलो बताओ, आबू के किस परमार शासक को परमारों के मरुमंडल का महाराज कहा जाता है? परमारों के मरुमंडल का महाराज कहा जाता है, ये आपको बताना है। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? ऑप्शन ए है यहाँ पर कुमारपाल, ऑप्शन बी है सिद्धराज और ऑप्शन सी है नरेंद्र और ऑप्शन डी है शंकर वर्मन। जल्दी अपना आंसर दीजिएगा, अपना प्यारा सा आंसर कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा। देखते हैं आपका प्यारा सा आंसर राइट होता है या गलत। बिल्कुल, इसका ये एग्जाम की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अभी जो एग्जाम हुए थे जिनमें हमारे लगभग मान के चलिए काफी क्वेश्चन मिले हैं और मैंने इसका विश्लेषण भी किया था दोस्तों। इसका चलो करेक्ट आंसर बता देते हैं। इसका करेक्ट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन बी सिद्धराज। जिसने ऑप्शन बी आंसर दिया बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है। तो आबू के किस परमार शासक को परमारों के मरुमंडल का महाराज कहा जाता था? तो सिद्धराज। बिल्कुल, जिसने ऑप्शन बी आंसर दिया है आपका जवाब सही है। तो दोस्तों आज हमारे कंप्लीट हो चुके हैं 230 क्वेश्चन। अभी श्रृंखला चलेगी 1500 क्वेश्चन की, उसके बाद भूगोल चलेगी, राजस्थान की भूगोल के बारे में हम भूगोल की दुनिया में घूमेंगे, तो वो भी लगभग 3000 क्वेश्चन होंगे। तो आप जो भी कांस्टेबल की तैयारी करने वाले हैं वो मॉक टेस्ट सीरीज को पूरी मिला के जाए, गारंटी के साथ है कि आपके लगभग 80% क्वेश्चन मिलेंगे, हो सके तो 80 से ज्यादा ही। तो मान के चलिए, अगर आपको यकीन ना हो तो हमारे पिछले पेपर के जो हमने विश्लेषण किए हैं वो आप देख सकते हो। बीएसटीसी का पेपर भी किया और डिप्टी कमांडेंट पेपर का भी किया। तो दोस्तों आज की क्लास आपको कैसी लगी ये जरूर बताएं, और साथ ही दोस्तों अपने सुझाव भी देते रहे कि आपको क्वेश्चन व्याख्या के साथ चाहिए या केवल जिस प्रकार हम अभी चला रहे हैं वैसे ही चलने दे। आप कमेंट में बता दें कि आपको क्वेश्चन व्याख्या के साथ चाहिए या ऐसे ही चलने दे। बिल्कुल, चलो दोस्तों, अगर आप हमें फेसबुक पेज पर लाइव देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज नवरत्न माली पर आप फॉलो कर दीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा, और साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़ जाइएगा, और चैनल आपको फेसबुक पेज पर ऊपर मिल जाएगा। और साथ ही अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो मैं आपका नवरत्न, आपका दोस्त इजाजत लेना चाहूंगा। तो धन्यवाद दोस्तों हमारे साथ बने रहने के लिए।